आज भारतीय जनता पार्टी फिर से एक झूठ बोलती हुई पकड़ी गई। आज सुबह उन्होंने एक प्रेस वार्ता करके झूठ बोला कि राजस्थान में अशोक गहलोत सरकार ने 2008 में कोई ज़मीन अलॉटमेंट की दो फर्जी किसानों को, जो ज़मीन बाद में रॉबर्ट वाड्रा जी ने खरीदी। ये पहला झूठ है, क्योंकि ये ज़मीन वसुंधरा राजे सरकार ने फरवरी 2007 को अलॉट की थी हरिराम और नाथाराम नाम के दो किसानों को, और उसकी रजिस्ट्री भारतीय जनता पार्टी की सरकार के दौरान हुई, उसकी म्यूटेशन भारतीय जनता पार्टी की सरकार के दौरान हुई। रॉबर्ट वाड्रा ने वो ज़मीन, रॉबर्ट वाड्रा की कंपनी ने वो ज़मीन तीसरे और चौथे परचेजर की हैसियत से खरीदी। वो तो शिकार हुए धोखाधड़ी के, क्योंकि वह ज़मीन बाद में फिर से राजस्थान सरकार ने ले ली, ये कहकर कि ये गलत अलॉटमेंट उन किसानों को हुई थी। तो इसमें नुकसान तो रॉबर्ट वाड्रा का हुआ, नुकसान तो स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी जो रॉबर्ट वाड्रा जी की कंपनी है उसको हुआ। आज जो आकर इन्होंने सरेआम झूठ बोला कि रॉबर्ट वाड्रा ने धोखाधड़ी की है, वो गलत है। धोखाधड़ी रॉबर्ट वाड्रा के साथ हुई है, इसीलिए न किसी एफआईआर में रॉबर्ट वाड्रा जी का नाम है, न किसी चार्जशीट में उनका नाम है, और तो और जिस हाईकोर्ट ऑर्डर का ये हवाला दे रहे हैं उसमें भी ये स्पष्ट कह, कहा गया है कि जब आप आरोपी ही नहीं हैं तो आपके कहने से हम कैसे ईसीआईआर को क्वॉश कर दें, ईडी की जो ईसीआईआर हुई है। तो स्पष्ट है रॉबर्ट वाड्रा धोखाधड़ी के शिकार हुए, शिकायत उनकी है। भारतीय जनता पार्टी इस तरह से इस बात को प्रस्तुत कर रही है जैसे कि धोखाधड़ी रॉबर्ट वाड्रा ने की है। यह गलत है, ये झूठ है और ये अपराध है।